प्यारे बच्चों, आज हिंदी विषय में अध्ययन करेंगे पाठ दस कामचोर, और इसके लेखक हैं इस्मत चगताई जी। तो बच्चों, इस पाठ में हास्य व्यंग्य के रूप में दर्शाया गया है कि किस प्रकार पहले तो माता पिता बच्चों को काम करने की आदत नहीं डालते और जब उन्हें नौकरों की आदत हो जाती है तो उन्हें बुरा लगने लगता है और फिर उनकी चाहत होती है कि ये निठल्ले कुछ काम करें। ऐसे में बच्चों को बच्चों का भी कसूर नहीं होता है, वे चाहते हुए भी कार्य को उल्टा सीधा करते हैं क्योंकि उन्होंने आज तक तो कभी कोई कार्य किया ही नहीं और क्योंकि कार्य करने के तरीके उन्हें कभी सिखाए ही नहीं गए हैं, तो इसलिए वो सभी कार्यों को उल्टे कर देते हैं। तो इसी पर ही आधारित हैं, सभी बच्चे ध्यान दें। बड़ी देर के बाद, वाद विवाद के बाद यह तय हुआ कि सचमुच नौकरों को निकाल दिया जाए। आखिर ये मोटे मोटे किस काम के हैं, फिलहाल पानी नहीं पीते, इन्हें अपना काम खुद करने की आदत होनी चाहिए। कामचोर कहीं के, तुम लोग कुछ नहीं, इतने सारे हो और सारा दिन उधम मचाने के सिवा कुछ नहीं करते। और सचमुच हमें ख्याल आया कि हम आखिर काम क्यों नहीं करते, हिलकर पानी पीने में अपना क्या खर्चा क्या खर्च होता है, इसलिए हमें तुरंत हिल हिलाकर पानी पीना शुरू किया। तो माता पिता स्वयं ही पहले घर की सुविधाओं हेतु हर कार्य के लिए नौकर रखते थे, लेकिन बाद में वो सोचते हैं कि बच्चे तो बड़े निठल्ले हो गए, ये तो कुछ काम नहीं करते हैं, और उन्हें लगा कि नौकरों को घर से भगा देना चाहिए, नौकर नहीं रखने चाहिए क्योंकि इससे बच्चे बिगड़ जाएंगे, वह बिल्कुल कुछ काम नहीं करेंगे। तो वह नौकरों को हटा देते हैं, उनको नौकरी से निकाल देते हैं और बच्चों के लिए बोलते हैं कि आज से अपना काम स्वयं करना पड़ेगा। और फिर बच्चे भी सोचते हैं कि हाँ, सही में हमें अपना काम स्वयं करना चाहिए। तो इतने में वह फिर पानी पीने बच्चे चले जाते हैं। हिलने में धक्के भी लग जाते हैं और हम किसी के दबेल तो थे नहीं कि कोई धक्का दे तो सह जाएं। लीजिए, पानी में पानी के मटकों के पास ही घमासान युद्ध हो गया। सुराहियाँ उधर लुढ़की, मटके इधर गए, कपड़े भीगे सो अलग। या भला काम करेंगे, अम्मा ने निश्चय किया, करेंगे कैसे नहीं। देखो जी, जो काम नहीं करेगा उसे रात का खाना हरगिज नहीं मिलेगा, समझे। यह लीजिए, बिल्कुल सही फरमान जारी हो रहे हैं। और बच्चों ने देखा पानी का मटका था, तो बच्चों में छीना झपटी हो गई। छीना झपटी में जो पानी का जो मटका था वह टूट गया। तो फिर जो उनके अब्बा थे वह कहने लगे, देखो बच्चे किस प्रकार से काम कर रहे हैं, ऐसे तो इनसे काम नहीं होगा। तो बच्चों की जो अम्मा थी उन्होंने कहा, करेंगे क्यों नहीं, जो काम नहीं करेगा उन्हें रात का भोजन नहीं मिलेगा। हम काम करने को तैयार हैं, काम बताए जाएं। हमने दुहाई दी, बहुत से काम हैं जो तुम कर सकते हो। मिसाल के लिए यही दर्री कितनी मैली हो रही है, आंगन में कितना कूड़ा पड़ा है, पेड़ों में पानी देना है, और भाई मुफ्त यह काम करवाए नहीं जाएंगे, तुम सबको तनख्वाह भी मिलेगी। तो बच्चों ने कहा, हम तो काम करेंगे, हमें काम बताए जाएं, क्यों नहीं, हम बिल्कुल काम करेंगे। तो अम्मा ने उनको काम बताया कि काम बहुत सारे हैं, घर में मैली दरी पड़ी हुई है, उसको भी उसको तुम सभी धुल देना और पेड़ों को पानी देना है, घर की सफाई करनी है, ये इतना सारा काम है, ये तुम्हें सबको करना पड़ेगा। और ये काम तुमसे फ्री में नहीं कराया जाएगा, मुफ्त में नहीं कराया जाएगा, इसके लिए तुम्हें तनख्वाह भी मिलेगी। अब्बा मियाँ ने कुछ काम बताए और दूसरे कामों का हवाला भी दिया। माली को तनख्वाह मिलती है अगर सब बच्चे मिलकर पानी डालें तो। ए हे, खुदा के लिए नहीं, घर में बाढ़ आ जाएगी, अम्मा ने याचना की। फिर भी तनख्वाह के सपने देखते हुए हम लोग काम पर तुल गए। एक दिन फर्शी दरी पर बहुत से बच्चे जुट गए और चारों ओर से कोने पकड़कर झटकना शुरू किया। दो चार ने लकड़ियां लेकर धुआंधार पिटाई शुरू कर दी। तो अब्बा मियाँ ने कहा, ये तो काम जैसे करेंगे तो ये तो घर में ही पानी पानी, पूरा घर पानी से ही कर देंगे। ये घर की सफाई कैसे करेंगे, घर की धुलाई तो जैसे करेंगे, लेकिन घर में पानी पानी हो जाएगा। और एक दिन उन्होंने जो दरी थी फर्श पे जो बिछाई जाती थी, बच्चों ने उस दरी को लिया और सबने लकड़ियां हाथ में लेकर उस दरी की धुआंधार पिटाई करनी शुरू कर दी। मतलब उस दरी को झाड़ने लग गए, उसे धूल झाड़ने लग गए। सारा घर धूल से अट गया। खांसते खांसते सब बेदम हो गई। सारी धूल जो दरी पर थी, जो फर्श पर थी, सबके सिरों पर जम गई, नाकों और आंखों में घुस गई। बुरा हाल हो गया सबका। हम लोगों को तुरंत आंगन में निकाला गया। वहाँ हम लोगों ने फ़ौरन झाड़ू देने का फैसला किया। अब सब बच्चे जब दरी पे झपटे, दरी को साफ करने लग गए, तो उससे इतनी धूल निकल गई कि खांसते खांसते सबके बुरे हाल हो गए और नाकों और मुंह में सबकी धूल बैठ गई। तो इतने में वहाँ से उनको भगा दिया गया बच्चों को, और फिर उन्हें आंगन में भेज दिया। उन्होंने देखा ठीक है, अब तो हम यहाँ झाड़ू लगाएंगे। झाड़ू क्योंकि एक थी और तनख्वाह लेने वाले उम्मीदवार बहुत, इसलिए क्षण भर में झाड़ू के पुर्जे उड़ गए। जितनी सीखे जिसके हाथ पड़ी वह उनसे ही उल्टे सीधे हाथ मारने लगा। अम्मा ने सिर पीट लिया, भाई ये बुजुर्ग काम करने दे तो इंसान काम करे। जब जरा जरा सी बात पर टोकने लगे तो बस हो चुका काम। अब झाड़ू घर में एक ही थी और काम करने वाले बहुत ज़्यादा थे, बच्चे ज़्यादा थे, क्योंकि उन्हें तनख्वाह मिलनी थी। तो सब झाड़ू पे टूट पड़े, झाड़ू टूट गया। जिसके हाथ पे जितनी सीखें आई वह उतनी सीखों से घर की सफाई करने लग गया। तो जिससे अम्मी बड़ी परेशान हो गई और सोचने लगी इस तरीके से तो काम नहीं होने वाला। असल में झाड़ू देने से पहले जरा सा पानी छिड़क लेना चाहिए। बस यह ख्याल आते ही तुरंत दरी पर पानी छिड़का गया। एक तो वैसे ही धूल से अटी हुई थी, पानी पड़ते ही सारी धूल कीचड़ बन गई। अब सब आंगन से भी निकाले गए। तय हुआ कि पेड़ों को पानी दिया जाए। बस सारे घर की बाल्टियां, लोटे, तसले, भगोले, पतीलियाँ लूट ली गई। जिन्हें ये चीज़ें भी न मिली वे डोंगे, कटोरे और गिलास ही ले भागे। अब बच्चों को ध्यान आया कि झाड़ू देने से तो पहले पानी छिड़कना था, क्योंकि धूल उड़ रही है। तो घर में जो दरी थी उसके ऊपर ही पानी छिड़क दिया।
और जिससे पूरे घर में उस धूल से कीचड़ ही कीचड़ हो गया। फिर उनको वहाँ से आंगन से भगा दिया गया। फिर बच्चों को याद आया कि हाँ अब तो पेड़ों को पानी भी देना है। तो जिसके हाथ जो लगा, लोटा, तसले, भगोने, पतीलियाँ, जो भी जिसके हाथ में लगा वे सब उसको लेते हुए पेड़ की तरफ बढ़े, पेड़ पौधों की तरफ बढ़े। अब सब लोग नल पर टूट पड़े। यहाँ भी वह घमासान मची, क्या मजाल जो एक बूंद पानी भी किसी के बर्तन में आ सके। ठोसम ठास, किसी बाल्टी और पतीली, पतीला और पतीले पर लोटा, भगोने और डोंगे। पहले तो धक धक्के चले, फिर कोहनिया और उसके बाद बर्तन। फौरन बड़े भाइयों, बहनों, मामों, दमदार मौसियों, फूफियों की कुमक भेजी गई। फौज मैदान में हथियार फेंक कर पीठ दिखा गई। अब सब जिसके हाथ जो जो लगा, लोटे, गिलास, बर्तन, जो बर्तन जिसके हाथ लगा। अब क्योंकि पेड़ों को पानी देना था, सब नल की ओर टूट पड़े और पानी तो भरना दूर, किसी के बर्तन में एक बूंद तक पानी नहीं आया, क्योंकि वहाँ भी सब पानी के लिए लड़ रहे थे कि पहले मेरा बर्तन भरा जाए। और इतने में घर के जो सदस्य थे उन्होंने उनको वहाँ से भी भगा दिया। इस धींगा मुस्ती में कुछ बच्चे कीचड़ में लथपथ हो गए, जिन्हें नहलाकर कपड़े बदलवाने के लिए नौकरों की वर्तमान संख्या काफ़ी नहीं थी। पास के बंगलों से नौकर आए और चार आना प्रति बच्चा के हिसाब से नहलवाए गए। हम लोग कायल हो गए कि सचमुच यह सफाई का काम करने काम अपने बस की बात नहीं और न पेड़ों की देखभाल हमसे हो सकती है, कम से कम मुर्गियां ही बंद कर दें। बच्चों की जो झीना झपटी थी पानी को लेकर, सारे कपड़े उनके कीचड़ी कीचड़ से हो गए। अब बच्चों को नहलाना भी था तो घर के जो नौकर थे वो भेज दिए गए, लेकिन बगल के घर के नौकर बुलवाए गए और जिन्होंने बच्चों को नहलवाने के लिए जो पैसे लिए सो अलग पड़ गए। और अब उन्होंने सोचा ये हमसे काम नहीं होगा, चलो जो घर की मुर्गियां क्यों ना उन्हें ही बंद कर दिया जाए। बस शाम ही से जो बांस छड़ी हाथ पड़ी लेकर मुर्गियां हाँकने लगी, चल दड़ब्बे चल दड़ब्बे। पर साहब मुर्गियों को भी किसी ने हमारे विरुद्ध भड़का रखा था। ऊट पटांग इधर उधर कूदने लगी। दो मुर्गियां खीर के प्यालों से जिन पर आया चांदी के वर्क लगा रही थी, दौड़ती फड़फड़ाती हुई निकल गई। तो बच्चों ने सोचा जो मुर्गियां हैं उन्हीं को ही बंद कर दिया जाए कि उनके दड़ब्बे में, लेकिन कहाँ मुर्गियां उनकी मानने वाली थी। तो बच्चे इतने सारे थे तो मुर्गियां कभी इधर भाग जाती कभी उधर भाग जाती, उनके हाथ नहीं लगती। और जो घर में जो काम चल रहा था उस काम को बिल्कुल ख़राब करते हुए मुर्गियां घर के आंगन में भागने लग गई। तूफान गुजरने के बाद पता चला कि प्याले खाली हैं और सारी खीर दीदी के कामदानी के दुपट्टे और ताज़े धुले सिर पर लगी हुई है। एक बड़ा सा मुर्गा अम्मा के खुले हुए पानदान में कूद पड़ा और कत्थे चूने में लुथड़े हुए पंजे लेकर नानी अम्मा की सफ़ेद दूध जैसी चादर पर छापे मारता हुआ निकल गया।
तो इस भागम भाग में जो मुर्गियां हैं वो घर के काम को बिगाड़ती हुई इधर उधर कूद गई। तो घर में जितने सदस्य काम कर रहे थे उनके काम को बिगाड़ती हुई इधर उधर चली गई। और जो घर में जो कीचड़ पड़ा हुआ था कि पैरों में कीचड़ लगने से सबके कपड़े गंदे करती हुई मुर्गियां आगे चल दी। एक मुर्गी दाल की पतीली में छपाक मारकर भागी और सीधी जाकर मोरी में इस तेजी से फिसली कि सारी कीचड़ मौसी जी के मुँह पर पड़ी, जो बैठी हुई हाथ मुँह धो रही थी। इधर सारी मुर्गियां बेनकेल का ऊंट बनी चारों तरफ दौड़ रही थी, एक भी दड़म्बे में जाने को राजी न थी। इधर किसी को सूझी कि जो भेड़ें आई हुई है लगे हाथों उन्हें भी दाना खिला दिया जाए। तो मुर्गी जो थी वह बच्चों किसी के हाथ नहीं आई, लेकिन वह जो घर में जो मुर्गियां थी तो घर के लोगों को परेशान करती हुई बच्चों ने उन मुर्गियों से भी पीछा छुड़वाया, लेकिन वह अपने दड़बे में जाने को तैयार नहीं थी। दिन भर की भूखी भेड़ें दाने का सूप देकर जो सबकी सब झपटी तो भागकर जाना कठिन हो गया। लष्टम पष्टम तख्तों पर चढ़ गई, पर भेड़ चाल मशहूर है, उनकी नज़र तो बस दाने की सूप पर जमी हुई थी। पलंगों को फलांगती, बर्तन लुढ़काती साथ साथ चढ़ गई। तख्त पर बानी दीदी का दुपट्टा फैला हुआ था, जिस पर गोखरी चंपा और सलमा सितारे रखकर बड़ी दीदी मुगलानी बुआ को कुछ बता रही थी। भेड़ें बहुत ही निसंकोच सबको रोनती मेघनों का छिड़काव करती हुई दौड़ पड़ी। अब दिन भर की जो बच्चों ने सोचा चलो मुर्गियां छोड़ दो, ये तो अपनी धड़म्बे में जाने को नहीं, लेकिन जो भेड़ें हैं क्यों ना उनको कुछ खिलाया जाए। जैसे ही वो भेड़ों को खिलाने के लिए गए तो सारी भेड़ें सब एकत्रित हो गई और घर का जो सामान था वो सारा बिखराते हुए, आंगन में जो सामान रखा हुआ था बिखरती हुई आगे चल दी। जब तूफान गुजर चुका तो ऐसा लगा कि जैसे जर्मनी की सेना टैंकों और बमबारों से तो उधर से छापा मारकर गुजर गई हो। जहाँ जहाँ से सूप गुजरा भेड़ें शिकारी कुत्तों की तरह गंध सूंघती हुई हमला करती गई। हज्जन माँ एक पलंग पर दुपट्टे से मुँह ढांके सो रही थी। उन पर से जो भेड़ें दौड़ी तो न जाने यह सपने में किन महलों की सैर कर रही थी। दुपट्टे में उलझी हुई मारो मारो चीखने लगी। उन भेड़ों का तूफान रुका तो उनका पूरा घर का आंगन ऐसा दृश्य नजर आ रहा था मानो कोई यहाँ सैनिकों का युद्ध हुआ हो, ऐसा घर का माहौल बना हुआ था जहाँ बर्तन कपड़े सब बिखरे हुए थे। इतने में भेड़ें सूप को भूलकर तरकारी वाली की टोकरी पर टूट पड़ी। वह दालान में बैठी मटर की फलियां तोड़ तोड़ कर रसोई रसोई को दे रही थी। वह अपनी तरकारी का बचाव करने के लिए सीना तान कर उठ गई। आपने कभी भेड़ों को मारा होगा तो अच्छी तरह देखा होगा कि बस ऐसा लगता है जैसे रुई के तकिए को कूट रहे हों। भेड़ को चोट ही नहीं लगती, बिल्कुल यह समझकर कि आप उससे मजाक कर रहे हैं वह आप पर ही चढ़ बैठेगी। जरा सी देर में भेड़ों ने तरकारी छिलकों समेत अपने पेट की कढ़ाई में झोंक दी। तो इतने में भेड़ों ने देखा, उन्होंने सूप छोड़ दिया। उन्होंने देखा आंगन में सब्जियां पड़ी हुई है, सब्जी काट कर रखी हुई है, तो वो सब उन सब्जियों पे टूट पड़ी और जितनी भी सब्जियां थी सारी भेड़ों ने साफ कर दी, वह उन्होंने खा ली। जितने भी छिलके थे, सब्जी के छिलके थे, जो सब्जी काटी हुई थी, सारे उन्होंने अपने पेट में ठूंस दी। इधर यहाँ प्रलय मची थी, उधर दूसरे बच्चे लापरवाह नहीं थे। इतने बड़े फौज थी जिसे रात का खाना न मिलने की धमकी मिल चुकी थी। वे चार भैंसों का दूध दुहने पर जुट गए। धुली बेधुली बाल्टी लेकर आठ हाथ चार थनों पर पिल पड़े। भैंस एकदम जैसे चारों पैर जोड़कर उठी और बाल्टी को लात मारकर दूर जा खड़ी हुई। अब बच्चों ने सोचा कि आज तो खाना नहीं मिलेगा, क्योंकि काम करना है, अगर काम नहीं हुआ तो खाना नहीं मिलेगा। उन्होंने सोचा क्यों ना अब दूध ही निकाला जाए। तो सब बाल्टी लेके भैंस की तरफ गए, लेकिन भैंस क्या हो गई, उन्हें देख के घबरा गई, क्योंकि सब भैंस पर टूट पड़े और भैंस ने घबराते हुए बाल्टी को लात मार दी। तय हुआ कि भैंस की अगाड़ी पिछाड़ी बांध दी जाए और फिर काबू में लाकर दूध दूह लिया जाए। बस झूले की रस्सी उतारकर भैंस के पैर बांध दिए बांध दिए गए। पिछले दो पैर चाचा जी की चारपाई के पायों में बांध अगले दो पैरों को बांधने की कोशिश जारी थी कि भैंस चौकन्नी हो गई। छूटकर जो भागी तो पहले चाचा जी समझे कि शायद कोई सपना देख रहे हैं। फिर जब चारपाई पानी के ड्रम से टकराई और पानी छलक कर गिरा तो समझा कि आंधी तूफान में फंसे हैं। अब बच्चों ने सोचा भैंस तो ऐसे दूध नहीं देगी, ये तो इधर उधर फुदक रही है। तो उन्होंने सोचा क्यों ना भैंस के पैर बांध दिए जाएं। तो रस्सी लाई गई, भैंस को बांध दिया गया। जहाँ चाचा जी चारपाई थी, चाचा जी उस पर सोए हुए थे, लेटे हुए आराम कर रहे थे। तो उन्होंने भैंस भैंस के पैर में रस्सी बांधकर चारपाई के पहिए पे बांध दी, लेकिन भैंस डर के मारे वह चारपाई लेके ही भाग गई और चाचा जी को घसीटते हुए दूर निकल गई। यहाँ बड़ा मज़ा आ रहा था। भैंस भागे जा रही थी और पीछे पीछे चारपाई और उस पर बैठे हुए थे चाचा जी। ओहो, एक भूल ही हो गई, यानी बछड़ा तो खोला ही नहीं, इसलिए तत्काल बछड़ा भी खोल दिया गया। तीर निशाने पर बैठा और बछड़े की ममता में व्याकुल होकर भैंस ने अपने खुरों को ब्रेक लगा दिए। बछड़ा तत्काल जुट गया। धोने वाले गिलास कटोरे लेकर लपके, क्योंकि बाल्टी तो छपाक से गोबर में जा गिरी थी। बछड़ा फिर बागी हो गया। तो उन्होंने देखा, अरे भैंस तो भागे जा रही है। फिर बच्चों ने बछड़े को खोल दिया। बछड़ा फिर इधर उधर भाग गया। कुछ दूध जमीन पर और कपड़ों पर गिरा। दो चार धारें गिलास कटोरों पर भी पड़ गई। बाकी बछड़ा पी गया। यह सब कुछ कुछ मिनटों की तीन चौथाई में हो हो गया। घर में तो उठ खड़ा हुआ। जैसा लगता है जैसे सारे घर में मुर्गियां, भेड़ें, टूटे हुए तसले, बाल्टियां, लोटे, कटोरे बच्चे थे। बच्चे बाहर किए गए, मुर्गियां बाग में हंकाई गई। मातम सा मनाती तरकारी वाले के आंसू पोंछे गए और अम्मा आगरा जाने के लिए सामान बांधने लगी।
तो बच्चे जैसे भैंस को दुहाने लगे तो कुछ दूध इधर उधर गिर गया, कुछ थोड़ा बहुत गिलास में भी गिर गया, कुछ लोटे में गिर गया, क्योंकि बाल्टी तो थी नहीं, बाल्टी तो कहीं और गिर गई थी। यह तूफान जब घर वालों ने देखा, यह तूफान सा घर में हो रखा था, मुर्गियां भेड़ें सब इधर उधर बिखरी हुई हैं, घर का माहौल सब अस्त व्यस्त हो रखा है। तो बच्चों के इस कारनामे से अम्मा जी अपने आगरा जाने के लिए, अपने मायके जाने के लिए तैयार हो गई। या तो बच्चा राज कायम कर लो या मुझे ही रख लो, नहीं तो मैं चली मायके। अम्मा ने चुनौती दे दी और अब्बा ने सबको कतार में खड़ा करके पूरी बटालियन का कोर्ट मार्शल कर दिया। अगर किसी बच्चे ने घर की किसी चीज़ को हाथ लगाया तो बस रात का खाना बंद हो जाएगा। ये लीजिए, इन्हें किसी करवट शांति नहीं। हम लोगों ने भी निश्चय कर लिया है कि अब चाहे कुछ भी हो जाए हिलकर पानी भी नहीं पिएंगे। जो उनकी अम्मा थी उन्होंने कहा, भाई तुम अपने बच्चों को संभालो, अगर ये बच्चे इस तरीके से करते रहे तुम अपने मायके चली जाऊंगी। तो अब्बा ने क्या कर, जो उनके अब्बा थे उन्होंने सारे बच्चों को लाइन पे खड़ा कर दिया और उनको समझाया कि अगर किसी बच्चे ने घर की किसी वस्तु पे हाथ लगाया तो उन्हें रात का खाना नहीं दिया जाएगा। तो बच्चों ने कहा अब चलो ये भी सही है, और उन्होंने पूरा निश्चय किया कि अब हम घर के किसी भी वस्तु को हाथ नहीं लगाएंगे, यानी घर का कोई भी काम नहीं करेंगे, यहाँ तक कि अपने लिए पानी भी स्वयं नहीं लाएंगे। तो प्यारे बच्चों, आज हमने अध्ययन किया हास्य व्यंग्य का, कामचोर कहानी का, और सभी बच्चे इस पाठ को पढ़ने का अभ्यास अवश्य करें।